For more entertainment and news videos, subscribe MANA TV मार यूमा लेटेस्ट अब्डेट्स को सम् पकने विन बेल आइकोन नी क्लिक छे एंडी MANA TV के तरफ से नाजरीनों को आधाब तिलंगाना असिंबली एलेक्शन आ गया है इस तिलंगाना असिंबली एलेक्शन में जोश जुनून के साथ नौजवानों की राई होने वाला है इस सिलसले में हम इस टूडियो में जनाब मौमद शेक को बिलाया है नौजवान ओटर है आप, खाबिल ओटर है अब आपके राई हम सुनना चाहेंगे असलाम अलेकम सबसे पहले शुकर गुज़ार हूँ आज सब का जो मुझे यहाँ पर बुलाया गया है मेरी राई यह है कि मैं जिस तरीके से एक इतियास को देखता हूँ जो पॉलिटिक्स को देखता हूँ सियासत जिस तरीके से चल रही है ऐसे बहुत लोग सियासत में आते है और सोब लोग बहुत लोग सियासत जा चुके होते है लेकिन सियासत क्या करती है हम नौजवान के लिए वो जो बुड़े लोग है उनके लिए जो गरीब ही है यहाँ पर उनके लिए उनके लिए सियासत कर क्या रही है सियासत एक मज़ाग बन कर नहरना चाहिए सियासत एक तरीके से इंसान की मज़द करना चाहिए चाहो नौजवान रहो या घरीब रहो शेक आप अपकी तालिम के बारे में हमको कुछ बताएंगे जी सर्व मैं अपनी तालीम शुरू किया था 1998 में स्कूलिंग मेरी हुई थी जुबली हिल्स पॉब्लिक स्कूल से फिर वहां से मैं अपनी इंटर्मिडेट के आगे की पड़े ही पड़ा स्रीचेतिनां जुनियर कॉलेज से उसके बाद मैं सेंट जोसफ डिक्रीन पीची कॉलेज आग मेरे गुरू है और जो मेरे अधियापक है उनका भी बहुत पड़ा रोल रहा है इसमें तो आप पहले बार ओड दालने जा रहे है या नहीं सहीं मेरा दूसरा बार है तो आपको तजुर्बा है वोड दालने में जिए पहली बार तो तजुर्बा तो यह था कि मैं डिरेक जुर्बार करें बालत वोड़ किया था विह अलेक्षिं की डूटी मिली थी मुझे फ्रम है यह दर बाद पर पॉलिस के तरफ से और महाँ पर ड्यूटी किया मॉनिंग से लें एविन देविन धर रूप यह के लिमिट्स में और महाँ पे जो एसे पी थे उनके साथ नोग का NSS coordinators का bond था और उसमें हम लोग coordinating करें से आपके घर में कितने लोग राय देने जाएंगे ये बार इस बार मेरा छोटा भाई भी वोट देगा तो हम मिला के चार लोग होते हैं तो पहली बार वोट देंगे ये उसका पहली बार है और वो बहुत खुश है कि वोट दे रहा ह है लेकिन मैं किसको ये समय शारा रहने कि वोट दे रहे हो लेकिन किसको में सवाल पुछां कि भृया खिसको वोट दो हूं मैं यह समझाना चाह रहे हूँ कि आजकल के नौजबान उन है अभी ठीटी तो उसमें नॉलेज होना चाहिए कि किसको वोट दिना चाहिए ऐकर अस pouco पता होना चाहिए कि गुवर्णेमेंट में कितने सीट्स होते हैं समली के लिए कितने सीट्स के लिए आज लोग वोट दानने जा रहे साथ डिसंबर को लेकिन मैं तजूरवे से यह कह सकता हूं कि 60% लोग को ये भी पता ने होगा कि कितने सीट्स के लिए एलेक्शन किया जा रहा है तो आप आपके भाई को सलाह मशुरा देने में सफल है इसका मतलब सर मैं भी उतना सा गवर्नमेंट के बारे में बोलने सकता है कि मैं भी एक स्टूडेंट ही हो अभी मैं उतना गवर्नमेंट के क्लोज गया ने और अनलाइस किया ने लेकिन इतना मैं बोल सकता हूं कि हां उसको ये बोला कि government के जो policies है जो दिये थे 2014 में क्या वो लोग करने में काम्याब हुए या नहीं क्या जो government जो थी जो सियासत चल रही थी क्या वो सियासत सही है या नहीं तो आपके जैन में जो सरकार थी उसमें आपको कोई भी experiences है जो आप हमसे share करना चाहेंगे सेर experience के मताबिक मैं यह कहना चाहता हूँ कि government ने बहुत सारे promises किये है government ने बहुत सारे policies बनाए हैं बहुत सारे वादे किये थे सियासत का मतलब यह नहीं होदा कि वादा किया जाए और उसे निभायान आ जाए यह तो हम बहुत सालों से देखते आ रहे है कि सियासत एक ऐसी चीज बन चुकी है कि वादा तो किया जाता है लेकिन उसे पूरा काने के लिए बहुत वक्त लग जाता है ऐसा कौन सी वादा आप जिकर करना चाहेंगे सेर जैसे कि employment की बात हुई थी है employment दो सबको नहीं मिला लेकिन हाँ कुछी लोग को मिला और घर हर कुछ पांस लाग घर की कुछ इसी बात हुई थी government की वो भी मैं नहीं समाज़ता कि सबको मिल गया है गरीबी भी हटाने की बात हुई थी और वो भी थूड़ी सी हुटी है लेकिन उतना up to the mark नहीं हुआ से तो आप खहने का मतलब है कि आप उतना खुश नहीं है सरकार पे सर मैं यह तो नहीं कह सकता है कि मैं खुश हूँ भी या खुश नहीं भी हूँ भी क्यूंकि मुझे कुछ चीजें यह नहीं पता है government के बारे में कि exact government government जो कर रही है कि वह सही है या गलत क्यूंकि हो सकता है कि मैं जो सोंच रहूं मेरा point of यह गलत हो सकता और जो government कर रही है वह सही हो सकता या फिर मैं जो सोंच रहूं तो आपका क्या सोच है? इतना तो मैं बोल सकता हूँ कि एक नौजवान का जितना रोल प्ले होता है कोई भी कंट्री में उतना रोल किसी का भी प्ले नहीं हो सकता हूँ एक नौजवान को बताना चाहिए एक नौजवान अपने मुलक का फ्यूचर बना सकता हूँ एक नौजवान अपने मुलक को बदल सकता अच्छे से बुरा और बुरे से बुरा भी एक नौजवान के हाथ में होता है कि वो अपने मुल्क के लिए क्या करना चाहिए और ये नौजवान को करने के लिए एक government opportunity देना चाहिए government वो लोग को जो चाहिए वो लोग करना चाहते हैं वो करने का opportunity देना चाहिए और नौजवान लोग एनलाइस करके, सोंच के, अपने लोगों को बताना चाहिए, सिखाना चाहिए, यह नहीं कि उनको डराना, लेकिन उनको सिखाना चाहिए कि क्या गलत है, क्या सही है, गलत रहा चलने पर से क्या मिल सकता है, वो बताना चाहिए, सही रहा पर चलने से क्या experiences सरकार से हमें बता सकेंगे जजयां तो अपने पारे में की CoachMe आपने पाइसिपर्ट एप्लाई करने के लिए ईजब मैं लाइसिन्स के लिए गा था और जब मैं आधर काट के लिए खाओ और मेरे टान्सफर सर्टिफिकेट रम आंदर प्रदेश्ट तेलेंगाना के लिए गया था ये सर्टिफिकेट में मुझे बहुत आसानी हुई है जिस तरीकेसे मैं समझता था कि जब मेरे माबाब माता पीता जब पासपोर्ट के लिए अपलाई किये थे उनको तक्रीवन एक महना आखाए कि बहुत डिफरिंट चेंज आए गवर्नमेंट में जो काम धी दीजल्ब इसने बहुत जल्दा जल्दा चल्द हो रहे हैं कुछ जगाएं हैं जहां पर बिना पैसे दिय科 भी नहीं होते सबसे पहले मैं यह बोलता हूं की इंप्लाइमेंट के बार में गवर्नमेंट सेट से बोल रहा हूं गवर्नमेंट जॉब्स के बार में जो टीएस पीएसी के नोटिफिकेशन्स थे और एक्जाम भी बहुत नौजवान लिखे उनका रिजल्ट आज भी नहीं आया है बस लोग उमीद में है कि अगर उनका रिजल्ट आ गया अगर वो लोग पास हो गए तो इसमें इसमें कॉंस देरी होर लीखिन हाag कितना देर हुआा हो जब बुलते देर हो गया रिजल्स देलर करने में वो लोग ने कुछ टीएसपी इसी लोगों ने कुछ आउटरेड़ दिया आपको कि छे मेने में आपका रिजल्ट आजाएगा, एक साल में आपका रिजल्ट आजाएगा? Sir, ऐसा कि तो कोई रिजल्ट नहीं है, जो एक साल के बाद आना चाहिए. इसको प्रिलिम्स कहते हैं, उसका रिजल्ट जब तीन मेने में आ सकता है, तो मैं समझता हूँ कि इसकी एक्जाइम के लिए छे मेने से बड़के टाइम ने लेना चाहिए. चे मेने से बड़के टाइम ने लेना चाहिए? जी आँ. ठीक है. शेक आजकल उनर की तरक्षी का बहुत बड़ी मिसाल दी जारी है सरकार से. स्किल डेवलोप्मेंट की बात कर रहे हैं. जी साव. तो स्किल डेवलोप्मेंट के बारे में आपका राई क्या है? से देखिए, हुनर तो हर इंसान में होता है, लेगिन उसकी तरक्षी में अगर कुछ इजाफा होता है, तो उसे गवर्नमेंट करती है. जैसे कि अगर कोई प्रोग्रेम्स या फिक कोई क्लासेस वगराद एक्स्ट्रा क्लासेस या फिक कोई इंजी ओ अगर उनने आ जाते हैं, तो उनकी हुनर में इजाफा होने के बहुत सारे थरीके हो सकते हैं. और साथ साथ हुनर एक नौजवान के पास हुनर के तरक्य के साथ साथ जब उने कोई प्रोग्रामस में जाता है उसको उसकी वो रोजी नहीं मिलती जहां पर होनी चाहिए जो रोजी होना चाहिए वो नहीं मिलती तो गवर्नेमेंट को ये देखना है चाहिए कि उसके हुनर क मताबिक उसे वो रोजी मिल जाए ताकि उसको भी खुशी हो सके और उसकी घरवानों को भी खुशी हो सके तो उनर की तरिकी से आप रोजी की बहुत जरूरी की बात की है और क्या राए देना चाहिए आप इस सरकार को सरी देखे एक और बात जो मैं यह मुद्दा उठाना चाहता हूँ गवर्नमेंट के लिए जो गवर्नमेंट इसके लिए इसके पीछे है ही लेकिन फिर भी एक मेरी दिली तमन्ना है जो हम औरतों को the women empowerment जिसे कहते हैं हम इज़त तो दे रहे हैं लेकिन क्या आजकर हम देख रहे हैं कि कितने केसे स्पेंडिंग है अदालत में तारीक पर तारीक तारीक पर तारीक दी जाती है लेकिन इन केसे को कोई पहल हो सकती है क्या सिर्फ एक औरत को इज़त दी जाती है दसिरा के दिन दिवाली के दिन रमजान के दिन इंडिपेंडेंस डे के दिन 26 जनवरी के दिन नहीं हर साल, हर मेना, हर दिन एक औरत को उसकी इज़त देना चाहिए एक औरत का आयास एक इनसान से बढ़के है हमें नौजवान से ये पता चल रहा है कि तिलंगाना पॉब्लिक सर्विस कमिशन अपनी एक्जाम्स के रिजल्ट्स समय पर एलान ना करके नव्यों को फरस्टेशन में लेके आ रहा है और उन्होंने ये भी कहा है कि आउरत के एजास को और उन्चा दर्जा मिलना चाहिए साथ में साथ शेक ने ये भी कहा है कि उन्होंने की तरक्की में जो सरकार की रोल है वो और जादा होना चाहिए साइनिंग आफ सरकार डॉक्टर गौतम झाल